नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हेल्थ गुरुजी चैनल के एक नए और फ्रेश जानकारी में। दोस्तों, पिछले वाले वीडियो में मैं आप लोगों को अमलतास के बारे में बताया था। दोस्तों, अमलतास के जो पौधा हैं बहुत ही ज्यादा दिव्य चमत्कारिक शक्तियों से भरे होते हैं। आज के जो हमारा वीडियो का विषय है दोस्तों, अर्जुन वृक्ष के बारे में। अर्जुन वृक्ष का वैज्ञानिक नाम टर्मिनेलिया है, टर्मिनेलिया है। तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो का विषय रहेंगे अर्जुन वृक्ष के बारे में। तो इस वीडियो को आप लोगों को ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनना है भैया, वीडियो को आधे बीच में छोड़ करके नहीं जाना है। हम बहुत ही ज्यादा मेहनत करके आप लोगों के लिए इस प्रकार के दिव्य पेड़ पौधे की जानकारी ला रहे हैं। दोस्तों हमारे चैनल में एक सीरीज चल रहा है जिसका नाम है आयुर्वेद को समझो। दोस्तों आयुर्वेद हमारे भारत भूमि का अमूल्य धरोहर है और एक खास बात दोस्तों, आयुर्वेद का जो चिकित्सा पद्धति है बहुत ही ज्यादा उत्तम है। आयुर्वेदिक दवा जब आपको फायदा नहीं करते तो नुकसान भी नहीं करते। हमारे भारत भूमि में आयुर्वेद की जानकारी दोस्तों अब कुछ ही विशेष लोगों को है। दोस्तों आयुर्वेद की जानकारी समाप्त होने के कगार पर है, इसलिए दोस्तों हम अपने हेल्थ गुरुजी चैनल के माध्यम से अब आयुर्वेद की जानकारी को भारत के आम जन तक फिर से पहुंचाने के प्रयास में लगे दोस्तों, ताकि लोग आयुर्वेद की जानकारी को समझे, सीखें और आयुर्वेद को अपनाएं। अर्जुन नामक जो वृक्ष है दोस्तों, ये हरण और बहेड़े की तरह ही महाऔषधि कहे गए हैं। इस वृक्ष के जो अंदरूनी छाल हैं ये औषधि गुणों से भरे होते हैं और ये हृदय रोग के लिए, जो हृदय संबंधी बीमारी है उनके लिए बहुत ही ज्यादा रामबाण एवं कारगर दवा कहे गए हैं। ये हृदय को शक्तिशाली करता है। आज भी जितने भी मार्केट में हृदय विकार दूर करने के लिए जो आयुर्वेदिक दवा आती है, टॉनिक आती हैं, उसमें अर्जुन छाल का प्रयोग अवश्य करते हैं। दोस्तों एक खास बात और, अर्जुन छाल जो है ये stroke, heart attack, heart failure और हृदय विकार के जितने भी बीमारी हैं उसे दूर करने का रामबाण दवा कहे गए हैं। और अर्जुन वृक्ष की तुलना जो पश्चिमी जड़ी बूटी नागफनी है इसे किए जाते हैं। और भारत में जैसे नदी हैं, झरने हैं, तालाब हैं, उनके आसपास में अर्जुन के वृक्ष देखने को मिल जाते हैं। ये 25 से लेकर के 30 मीटर तक ऊंचा होता है। तो भैया इस वीडियो को ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनना है। अगर आपके मन में कोई प्रश्न है, कोई डाउट है, कमेंट जरूर करें, हमारे चैनल में बिल्कुल ही आपकी मदद की जाएगी। और हाँ भैया, वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, नए मेहमान हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जब हमारे वीडियो को लाइक करते हैं दोस्तों हमारे मनोबल बढ़ते हैं और आप लोगों को इस प्रकार के अच्छे से अच्छे जानकारी देने का प्रयास करते हैं। तो एक छोटा सा उदाहरण बता दूं, इसका वैज्ञानिक नाम है टर्मिनेलिया। टर्मिनेलिया एक लैटिन शब्द है जिसका अर्थ है अंत। तो अर्जुन के वृक्ष की पत्ती इसकी शाखाओं के अंत में होती है, शायद इसी वजह से दोस्तों इसका नाम टर्मिनेलिया रखा है। इसका वनस्पतिक नाम टर्मिनेलिया है और इसके जो कुल है दोस्तों काम्ब्रेटेसी कुल का है। ये काम्ब्रेटेसी कुल का है।
इसे अर्जुन, सफेद मरुदा या फिर धौला के नाम से जानते हैं। कई जगह इसे दोस्तों नदी सरजा भी कहते हैं। इसके अत्यधिक प्रयोग दोस्तों छाल का होता है। तो भैया इसके छाल से हम कौन कौन से बीमारी को ठीक कर पाएंगे, आइए इस वीडियो में जानते हैं। तो दोस्तों ऐसे कई प्रयोगशाला हैं जिसमें अध्ययन कर चुके हैं और अध्ययन में यह साबित हो चुका है कि अर्जुन के पेड़ में कसुआरनिन, कसुआरनिन नामक एक रासायनिक घटक होता है जो कि स्तन के कैंसर को रोकने का काम करते हैं। जैसे माता बहनों को स्तन की कैंसर हो जाती है तो गर्म दूध में अर्जुन के छाल के पाउडर को मिला करके दिन में एक बार इसके काढ़े को पिलाया जाता है। आप जो हैं जिन्हें अगर स्तन में कैंसर है, डॉक्टरी दवा करें, उनके साथ में भी ये दवा प्रयोग में करा सकते हैं। अर्जुन की छाल स्तन के कैंसर को काफी हद तक रोकने में रामबाण दवा साबित हुई है। अर्जुन के छाल का जो तासीर होता है दोस्तों बहुत ही ठंडी होता है। इसके जो तासीर है बहुत ही ठंडी होती है, तो इसके सेवन गर्मी में बहुत ही ज्यादा लाभकारी होता है। गर्मी में अगर इनके सेवन किए जाएं तो जैसे कि कोलेस्ट्रॉल लेवल है उसे नियंत्रित किए जा सकते हैं। गर्मी में अगर इनका सेवन किया जाए तो पेशाब में जलन उसे रोका जा सकता है। गर्मी में अगर इनके सेवन किया जाए तो अत्यधिक जो पसीने निकलता है उसे भी रोका जा सकता है। अर्थात दोस्तों जितने भी गर्म संबंधी बीमारी हैं उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। अब आइए भैया जानते हैं अर्जुन का जबरदस्त पावरफुल औषधिक प्रयोग को, आयुर्वेदिक प्रयोग को, जो असाध्य बीमारी को भी ठीक करने का काम करते हैं। इसके छाल को रात भर पानी, पानी में भिगो करके रखें और सुबह में मसल करके पीने से, छान करके काढ़ा बना करके पीने से दोस्तों जो रक्तपित्त, ब्लीडिंग डिस्चार्ज की समस्या होती है ये दूर हो जाते हैं। अगर शरीर की हड्डी टूट गए हैं, चोट लग गए हैं, तो इसके छाल को दूध के साथ लेने से हड्डी जुड़ जाती है और इसका छाल का लेप बना करके चोट पर लगाने से भी दोस्तों हड्डियां टूटी वो भी जुड़ जाते हैं। खास बात जैसे कि हम सभी के घर में पशु रहते हैं, गौ माता ही रहती हैं, तो अगर पैर टूट जाए किसी कारणवश या फिर जैसे कि मवेशी है, पालतू जानवर है, कुत्ते भी हैं इत्यादि, अगर किसी का पैर टूट जाए तो इसके छाल को पीस करके बांध दीजिए, तीन से पांच दिनों के भीतर में जो टूटी हुई हड्डी होती है वो जुड़ना शुरू हो जाते हैं। अगर आग से जल करके घाव बन गए हैं तो इसके छाल का चूर्ण लगाने से दोस्तों तुरंत राहत मिलती है, कोई विलंब नहीं, तुरंत राहत मिलती है। और मासिक धर्म में अत्यधिक अगर रक्त स्राव हो रहे हैं तो इसके छाल को, इसके छाल के एक चम्मच चूर्ण को एक कप दूध में उबाल करके पिला देने से थोड़ी सी मात्रा में आप चाहे तो मिश्री भी मिला सकते हैं, तो मासिक धर्म में जो रक्त आती हैं, ब्लीडिंग अत्यधिक होती हैं, वह रुक जाते हैं। और भी भैया इसका जबरदस्त पावरफुल प्रयोग बताऊंगा, बस आप लोगों से इतना निवेदन है, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे भैया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों जब आप लोग हमारे वीडियो को लाइक करते हैं तो हमारे मनोबल बढ़ते हैं और हमें खुशी मिलती है और आप लोगों को इस प्रकार के अच्छे से अच्छे जानकारी देने का प्रयास करते हैं।
अर्जुन के छाल को उबाल करके अगर छान करके पिया जाए सुबह शाम खाली पेट में तो गुर्दे की पथरी आसानी से टूट करके निकल जाती है। आज के जनरेशन में दोस्तों हम बहुत सारे लोगों को देख चुके हैं पथरी की बीमारी से बहुत ही ज्यादा परेशान रहते हैं और डॉक्टरी दवा करने के बाद भी हमने देखे हैं कई लोगों की पथरी की बीमारी निकल भी नहीं पाते या फिर डॉक्टरी दवा कराते कराते थक जाते हैं, अंत में ऑपरेशन भी कराना पड़ता है। तो अगर पथरी हो गए तो परेशान मत होइए। ये आयुर्वेद की चिकित्सा क्यों है दोस्तों? आयुर्वेद हमारे भारत का अमूल्य धरोहर, बहुत ही पावरफुल चिकित्सा पद्धति, इसलिए हमें सबसे पहले आयुर्वेद को अपनाना चाहिए। तो अर्जुन के छाल को सुबह शाम दोस्तों आप ले लीजिए, दस दस ग्राम की मात्रा में ले लीजिए और इसके छाल को उबाल करके पीजिए तो कैसा भी मूत्र मार्ग में या फिर गुर्दे में कहीं भी पथरी हो दस दिनों तक पीजिए, आपके पथरी टूट करके निकल जाएंगे। दस दिनों में अगर आपको पूर्ण रूप से लाभ नहीं मिल पा रहे हैं तो आप जो है इनकी आ, कुछ दिन और इनकी डोज को बढ़ा दीजिए, अवश्य पथरी बाहर निकल जाते हैं। अर्जुन के छाल का काढ़ा पीने से पेशाब संबंधी रोग जैसे कि मूत्र में संक्रमण है, पेशाब करते समय तकलीफ हो रही है, फिर पेशाब करते समय जैसे पथरी आकर के अटक गए हैं तो पथरी भी निकल जाते हैं। अर्जुन के छाल का प्रयोग उच्च रक्तचाप की बीमारी को ठीक करने में, मुंह के छाले दूर करने में, यहाँ तक कि खांसी, त्वचा संबंधी बीमारी और मधुमेह की बीमारी में भी इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए मधुमेह की बीमारी में मैं इसका प्रयोग बता दूं तो अर्जुन के छाल का चूर्ण, देसी जामुन के बीज के चूर्ण की, ये दोनों को, अर्जुन के छाल का चूर्ण और देसी जामुन के बीज के चूर्ण दोनों को बराबर मात्रा में ले ले और प्रतिदिन रोज दोस्तों रात सोने से पहले आपको लेना है, या फिर आप चाहें तो सवेरा इसे सुबह खाली पेट गुनगुने जल के साथ में ले सकते हैं। ये दवा रामबाण साबित हुए शुगर की बीमारी को ठीक करने में। तो दोस्तों हमारे चैनल में हम बहुत ही ज्यादा कठिन प्रयास करें कि आयुर्वेद की जानकारी भारत के गांव में, कस्बों में, हर क्षेत्र में, गांव से लेकर के जितने भी बड़े कस्बे हैं, नगर है, सब में फैले दोस्तों, ताकि लोग आयुर्वेद को समझे। आयुर्वेद का सिद्धांत बहुत ही उत्तम है। आयुर्वेद की चिकित्सा पद्धति हमारे भारत भूमि में पुनः फैले दोस्तों। आयुर्वेदिक जानकारी को अगर आज आप नहीं अपनाएंगे तो आने वाले समय में दोस्तों आपको अवश्य अपनाना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों आज ही बेहतर है कि आयुर्वेद की चिकित्सा को अपनाएं, आयुर्वेद की पद्धति को अपनाएं। ये जानकारी कैसा लगे आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और इस जानकारी को, इस वीडियो को अपने तक सीमित मत रखना, इसे अपने दोस्तों बारे में आगे जरूर शेयर करना। दोस्तों हो सकता है इस जानकारी से उनका भला हो जाए, कोई समस्या है उनकी समस्या दूर हो जाए तो आपको भी पुण्य मिलेगा। तो जनहित एवं जन कल्याण के लिए वीडियो को आगे शेयर करना न भूलना। दोस्तों वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।